हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel Market Gyan में। आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं Yes Bank के बारे में। Yes Bank में अगर आप देखोगे एक अपडेट आई है जिसकी वजह से आने वाले टाइम में एक बहुत बड़ा मूवमेंट आपको देखने को मिल सकता है। और ये तो आपने देखा ही है कि जब भी Yes Bank में कोई भी अपडेट आती है उसका इम्पैक्ट डायरेक्टली नहीं पड़ता है, कुछ दिनों बाद पड़ता है। तो वही सारी चीज़ें हम डिस्कस करने वाले हैं और यहाँ से देखेंगे कि आखिर जो Yes Bank है वो कहाँ तक जा सकता है, कौन से लेवल्स को टच कर सकता है और आपको अभी इस टाइम पे क्या स्ट्रेटजी जो है वो अपनानी चाहिए। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिए, आपको सारी चीज़ें अच्छे से समझ में आ जाएगी। चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। अब जैसे कि आज के दिन का जो मार्केट रहा है वो आपको पूरी तरीके से एट पार पर देखने को मिला, यानी कि सेंसेक्स करीबन तीन पॉइंट ही नीचे था, निफ्टी फिफ्टी करीबन डेढ़ पॉइंट ऊपर था। वहीं अगर आप देखो तो निफ्टी बैंक अगर आप देखो 85 पॉइंट्स नीचे था, निफ्टी मिड कैप 12 पॉइंट्स ऊपर था। यानी कि आज बिल्कुल एट पार जैसी सिचुएशन मार्केट में देखने को मिली और जो कल मूवमेंट था वो आज देखने को नहीं मिला। इसमें अगर आप देखते हो तो Tata communication, Motherson, tube investment, Varun beverages जैसे स्टॉक जो हैं वो आज के दिन के टॉप गेनर नज़र आए हैं। और वरुण बेवरेजेस को मैंने ऑलरेडी एक वीडियो में कवर किया था, उसने अगर आपने वो वीडियो देखी होगी तो रीज़न आपको पता होगा कि आज इसमें तेज़ी क्यों बनी है। वहीं बात करें Oracle financial services, Zomato, Indian bank, Adani transmission, पाँच परसेंट से लेकर साढ़े सात परसेंट तक की गिरावट दिखाकर आज के दिन के टॉप लूज़र की लिस्ट में ये शेयर जो है वो नज़र आए हैं। ठीक है, तो ये तो रहा ओवरऑल आज के दिन का माहौल। अब मैं आपको लेके चलता हूँ कि आखिर आज Yes Bank में क्या कुछ सिनेरियो बना है। तो Yes Bank में भी आज जैसा माहौल ओवरऑल मार्केट का था वही मूवमेंट आज देखने को मिला। करीबन पॉइंट सिक्स टू परसेंट के आसपास की गिरावट, एग्जैक्टली सोलह रुपये पर जो है वो क्लोजिंग आपको यहाँ पर देखने को मिली। सोलह रुपये दस पैसे पर ओपन हुआ था, सोलह रुपये पच्चीस पैसे का हाई बना था, सोलह रुपये का लो बना और अपने लोएस्ट पॉइंट के आसपास ही जो इसकी क्लोजिंग है वो आज के दिन देखने को मिली है। वहीं अगर हम बात करें तो पिछले एक महीने में साढ़े पाँच परसेंट के आसपास के पॉजिटिव रिटर्न्स जो हैं वो बनते हुए नज़र आ रहे हैं। यानी कि अगर आप देखोगे तो यहाँ पे आपको जो माहौल है वो थोड़ा सा इम्प्रूव होते हुए नज़र आया पिछले एक महीने में, लेकिन वहीं पिछले छः महीने में चीज़ें फिर से ख़राब हुई हैं और करीबन तीन परसेंट के आसपास के नेगेटिव रिटर्न्स जो हैं वो आपको यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं। ठीक है, तो ये मैंने आपको रिटर्न प्रोफाइलिंग बता दी जिसमें बहुत ज़्यादा कुछ इंप्रेसिव तो दिखाई देता नहीं है, लेकिन अब जो एक न्यूज़ मैं आपको बताने वाला हूँ वो काफ़ी ज़्यादा इंप्रेसिव है।
यहाँ पे आप देखो तो Yes Bank launches solar financing programme to aid the MSME, यानी कि अगर आप देखते हो तो Yes Bank ने एक सोलर फाइनेंसिंग प्रोग्राम लॉन्च किया है और ये स्पेशली अगर आप देखते हो तो एमएसएमईज के लिए, जो मीडियम स्मॉल एंटरप्राइजेस होती हैं उनके लिए लॉन्च किया है। ये एक सबसे बड़ी बात निकल के आती है और Yes Bank पहली बैंक है जो ये जो इनिशिएटिव है वो लॉन्च करते हुए नज़र आ रही है। इसमें अगर आप देखोगे तो क्या हुआ है कि bank has forged collaboration with OEMs and the company who offer solar solution to support the adoption of sustainable energy practices by MSME. यानी कि अगर आप देखोगे तो Yes Bank ने यहाँ पे कुछ ऐसी कंपनीज के साथ टाई अप किया है जो कि सोलर सॉल्यूशन यहाँ पे प्रोवाइड कराते हैं और जो सस्टेनेबिलिटी पर जो डिपेंड होता है उन चीज़ों को फॉलो करते हैं। इस पर्टिकुलर इनिशिएटिव का अगर हम नाम बताएं तो यहाँ पे जो नाम रखा गया है Yes Bank की तरफ से वो है किरण। और यहाँ पे अगर आप देखोगे तो बताया गया एक lending proposition aimed at offering financial assistance to micro, small and medium enterprises. यानी कि आपको यहाँ पे पर्टिकुलर अगर आप ये चीज़ फॉलो कर रहे हो, कुछ सोलर एनर्जी पर अगर आप इनिशिएटिव ले रहे हो तो डेफिनेटली आपको यहाँ पे जो Yes Bank है वो लोन प्रोवाइड कराएगी और लोन काफ़ी अच्छा खासा अमाउंट का होने वाला है। और यहाँ पे जो सोलर पैनल्स हैं अपने प्रमाइसिस में जो इंस्टॉल करने वाले हैं उनको जो लोन है वो मिल जाएगा। पूरी तरीके से यहाँ पे बताया गया है कि जो हेजल फ्री फाइनेंशियल सॉल्यूशन रहने वाला है एमएसएमई को एनकरेज करेगा और यहाँ से इनकी जो सस्टेनेबिलिटी गोल है वो अचीव हो पाएगा और इनके जो फंड्स हैं वो भी फ्री अप रहेंगे और उसके बाद अपने जो भी बिजनेस रिलेटेड रिक्वायरमेंट है वो भी पूरी हो पाएगी। ऑफिशियल्स के अकॉर्डिंग अगर हम माने तो यहाँ पे जो बैंक का मेन एम है वो है सस्टेनेबल एनर्जी प्रैक्टिसेस को अडॉप्ट करना by small and mid size enterprise जो ऑलरेडी अपनी कॉस्ट एफिशिएंसी पर काम कर रहे हैं और इससे उनको काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा होने वाला है। अपने एक्सपेंसेस जो हैं वो पावर एंड फ्यूल की तरफ कम होते हुए नज़र आने वाले हैं। इस न्यूज़ को अगर आप अच्छे से पढ़ी होगी या फिर जैसे मैंने आपको बताया अगर आपने सुना होगा तो अभी सुनने में आपको ये बहुत ही बेसिक सी न्यूज़ लग रही होगी, लेकिन अगर आप ये देखोगे कि Yes Bank हर एक पर्टिकुलर सेक्टर को टारगेट कर रहा है। जो पहले इनका एक ही एम था कि बड़े-बड़े कॉर्पोरेट हाउसेस को टारगेट करो, वहाँ से बड़ा बिजनेस लेके आओ और उसके बाद की हालत आपको पता होगी। लेकिन अब क्या है कि छोटे-छोटे कंपनीज हैं उनको भी टारगेट कर रहा है और उनके लिए जो भी बेस्ट पॉसिबल सर्विसेज हो सकती हैं वो सारी चीज़ें प्रोवाइड कराई जा रही हैं। इनके country head mister Dhawan Shah की तरफ से बोला गया है कि हम जो स्मॉल और मिड साइज्ड एंटरप्राइजेज हैं उनको सपोर्ट करने के लिए पूरी तरीके से कमिटेड हैं। उनके लिए हम यहाँ पे प्रॉफिटेबिलिटी पर भी काम करने वाले हैं, उनकी सस्टेनेबल ग्रोथ पर भी काम करने वाले हैं और यहाँ से एनर्जी एफिशिएंट भी बनाने वाले हैं। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें आपको देखने को मिलेगी कि ओवरऑल yes bank जो है पूरी तरीके से फोकस कर रहा है इन सारी चीज़ों पर, सो that आने वाले टाइम में इनके जो एनपीएस के नंबर हैं वो उतने ज़्यादा ना बढ़े। अब यहाँ से अगर आप देखते हो तो बहुत सारे लोगों को लगता है कि इस न्यूज़ का तो कोई इम्पैक्ट पड़ा नहीं है, शेयर में भी कोई मूवमेंट आया नहीं है, तो वो आपको yes bank की हिस्ट्री पता ही है। अगर आप yes bank को देखते होगे काफ़ी टाइम से तो आपको सबको पता ही है कि yes bank एक बारी में उस न्यूज़ पर उतना ज़्यादा रिएक्ट नहीं करता उसका शेयर, बाद में एकदम से आपको बहुत बड़ा मूवमेंट जो है वो देखने को मिलता है। वहीं अगर हम बात करें इसके कुछ जो सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस लेवल्स हैं वो आप यहाँ पे देख पा रहे होगे, वो आपको सारी चीज़ें दिख जाएगी। जो आर एस आई है वो अभी भी 52 के आसपास है, यानी कि अभी ना तो ओवरबॉट जोन में है ना ही ओवरसोल्ड जोन में है, न्यूट्रल आपको देखने को मिल रहा है, जिसकी वजह से अगर आप देखोगे तो शेयर में जो मोमेंटम आएगा वो केवल और केवल वॉल्यूम की वजह से ही आ सकता है और कोई ऑप्शन नहीं है, क्योंकि जो सुप्रीम कोर्ट का फैसला है वो अभी तक पता नहीं है कि उसका रिजल्ट कब आएगा। लेकिन इसमें अगर कोई बड़ी बिकवाली या फिर गिरा जो सेलिंग है वो हो जाती है या फिर ख़रीदारी होती है अच्छे अमाउंट में, तो डेफिनेटली यहाँ से जो शेयर है वो आने वाले टाइम में एक बड़ा मूवमेंट दिखा सकता है। बाकी आप अपने ओपिनियन कमेंट में ज़रूर शेयर करिए कि आपको क्या लगता है कि शेयर में जो ट्रिगर है वो किस पॉइंट से आ सकता है। बाकी अपने ओपिनियन ओपिनियन जरूर शेयर करिए। वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो सब्सक्राइब भी जरूर कर दीजिएगा। धन्यवाद।